Hey guys, welcome back our channel. So today we are discussing BCom 2024 and 2025 syllabus. BCom 2024 और 25 का जो Syllabus है, चाहे वो BCom 1st year में हो, चाहे वो BCom 2nd year में हो या फिर BCom 3rd year में हो, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लास्ट के तीन वीडियो में हमने फर्स्ट ईयर सेपरेट देखा था, सेकंड सेपरेट और थर्ड ईयर सेपरेट। इसमें हम सभी एक ही वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो। तो फर्स्ट ईयर में हमारे पास जो फर्स्ट सब्जेक्ट है वो है हमारे पास फाइनेंशियल अकाउंटिंग, जो फाइनेंस होता है उसके बारे में आप पढ़ोगे। उसके बाद आता है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, जो भी बिजनेस होता है उसको कैसे ऑर्गेनाइज करना, वो सब सारी चीज़ें आप बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में देखोगे। थर्ड हमारे पास आता है लॉज, Business Law के बारे में, जो क्या-क्या कानून है जो किसी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए अप्लाई होते हैं, कौन-कौन से एक्ट हैं, वो आप Business Law में पढ़ोगे। उसके बाद हमारे पास आता है एनवायरनमेंट स्टडी, इसमें आप एनवायरनमेंट स्टडी के बारे में पढ़ोगे, एनवायरनमेंट के बारे में पढ़ोगे। उसके बाद हमारे पास आता है माइक्रो इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है वो आप पढ़ोगे। उसके बाद हमारे पास आता है इंग्लिश और हिंदी। इंग्लिश भी आपको हो सकता है, हिंदी भी हो सकता है, या फिर आपको दोनों सब्जेक्ट्स भी हो सकते हैं। देन आपको आता है बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, तो ये सब्जेक्ट भी होता है, इसमें, अ, न्यूमेरिकल ज़्यादा होते हैं और थ्योरी कम होती है। तो यह था हमारा फर्स्ट ईयर। आते हैं सेकंड ईयर पे, जो हमारा BCom 2nd year का Syllabus है वो क्या-क्या रहने वाला है। जहाँ पे हमारे पास फर्स्ट सब्जेक्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग। जैसे मैं आपको पहले बताया कि अकाउंटिंग का एक सब्जेक्ट आपको, आपको first year, second year and final year में रहता ही रहता है। तो सेकंड ईयर में है कॉस्ट अकाउंटिंग का, देन कंपनी लॉ, उसके बाद कॉरपोरेट लॉ, फिर आता है आपका इनकम टैक्स, जो भी हम टैक्स देते हैं उसके बारे में आप पढ़ते हो इनकम टैक्स में। और उसके बाद इंग्लिश और हिंदी, इंग्लिश भी हो सकती है, हिंदी भी हो सकती है, या फिर दोनों सब्जेक्ट्स भी हो सकते हैं। देन आपको सिक्स्थ सब्जेक्ट आएगा फंडामेंटल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। तो ये जो सब्जेक्ट है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और इस सब्जेक्ट में आपके पास क्या होता है, एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में आप इसमें पढ़ते हो। एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के बारे, अ, के रिगार्डिंग हमने सारी जो भी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के यूनिट्स हैं वो सारे डिस्कस करे हैं, उन सबके अलग-अलग चैप्टर यूनिट वाइज जो है वो डिस्कस करे हैं, उनकी वीडियो अपलोड करी है। उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जहां से आपको वीडियो जो है वो मिल जाएगी। एंटरप्रेन्योरशिप में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो भी एक सेपरेट वीडियो मैंने अपलोड करी है, जिसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दो, दे दूंगी। और कॉस्ट अकाउंटिंग के जो इसमें सब्जेक्ट था वो भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, वो भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है हमारे पास last year BCom final year. BCom final year में हमारे कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो इम्पॉर्टेंट रहने वाले हैं या फिर उसमें कितने सब्जेक्ट्स होते हैं।
तो चलिए देखते हैं कि बीकॉम फाइनल ईयर में हमारे पास कितने सब्जेक्ट जो है वो रहने वाले हैं। बीकॉम फाइनल ईयर में हमारे पास छः सब्जेक्ट होते हैं। तो इसमें से फर्स्ट हमारे पास क्या है? फर्स्ट हमारे पास है कॉरपोरेट अकाउंटिंग, जो हमने पिछले कल वीडियो डिस्कस करी थी लास्ट की, लास्ट ईयर की। आज हम तीनों एक कॉम्बिनेशन बना के उसका ट्यूटोरियल आपको दे रहे हैं। तो फर्स्ट है हमारे पास कॉरपोरेट अकाउंटिंग। इसमें आपको मैं ब्रीफली नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने कल वाली वीडियो में आपको बताया था कॉरपोरेट अकाउंटिंग में आप क्या पढ़ोगे। तो ये है हमारा फर्स्ट। सेकंड हमारे पास आता है सब्जेक्ट, वो है ऑडिटिंग। ऑडिटिंग सब्जेक्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इस सारे सब्जेक्ट में थ्योरी ही होती है, आपको न्यूमेरिकल नहीं होता है। तो ऑडिटिंग में आपके पास क्या आता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस है, उसका ऑडिट करना। ऑडिट करना मतलब उसकी चेकिंग करना, क्योंकि टाइम टू टाइम बिजनेस का को चेक करना कि उसमें कोई हेर फेर तो नहीं हो रही है, वो सारी चीज़ें जो है वो ऑडिटिंग के अंदर आती है। देन उसके बाद हमारा आता है third subject, BCom last year में थर्ड सब्जेक्ट हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग। मार्केटिंग के क्या क्या प्रिंसिपल्स है, क्या क्या रूल्स उसमें लगते हैं, वो सारे आप इस सब्जेक्ट में पढ़ोगे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग में। देन उसके बाद हमारे पास हमारा नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है बीकॉम फाइनल ईयर में, वो कौन सा है? ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और आपको पढ़ने में भी बहुत जो है वो अच्छा लगेगा कि हाँ ये बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। तो देखते हैं कि वो कौन सा सब्जेक्ट है, वो है इकोनॉमिक लॉ। देन इसके बाद का जो जो सब्जेक्ट है वो बहुत ही, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, वो मेरे को सबसे अच्छा सब्जेक्ट लगता है। तो इकोनॉमिक लॉ में पढ़ोगे कि इकोनॉमी क्या होता है और उसके जो लॉज हैं वो क्या होते हैं, वो आप इकोनॉमिक लॉ में पढ़ोगे। देन हमारे पास जो फिफ्थ सब्जेक्ट है वो है e commerce. E commerce means electronic commerce. जो, जो भी हम डे बाय डे चीज़ें थ्रू इंटरनेट करते हैं, लाइक जो भी हम सेलिंग करते हैं, परचेज़ करते हैं, फ्लिपकार्ट, मीशो या और भी कितनी सारी वेबसाइट्स हैं, उनसे हम जो है वो ऑनलाइन चीज़ें परचेज़ करते हैं, सेल करते हैं, वो ई कॉमर्स के अंदर आती है, वो आप सारी इसमें स्टडी करोगे। देन हमारे पास लास्ट सब्जेक्ट हम आता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या है? ये सब्जेक्ट आपके लिए बहुत ईजी है क्योंकि इस सब्जेक्ट से रिलेटेड हर वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, चाहे वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की हो या मैनेजमेंट अकाउंटिंग के बारे में हो, मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या होता है, या फिर उसका जो भी Syllabus है उसके बारे में हो, या फिर उस Syllabus में कौन-कौन सी यूनिट्स है, कौन-कौन से चैप्टर्स हैं उसके बारे में हो। क्योंकि मैंने इस मैनेजमेंट अकाउंटिंग के रिगार्डिंग मैनेजमेंट अकाउंटिंग के important question and chapter wise जो भी चैप्टर आता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग में या मैनेजमेंट यूनिट में, वो मैंने सारी जो है वीडियो अपलोड करी है, जिनका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वो आपके लिए इजी हो जाएगा कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग में क्या होता है। तो ये सब्जेक्ट तो आपके लिए बहुत ईजी होने वाला है क्योंकि इससे रिलेटेड हर एक टॉपिक जो है वो मैंने अपने चैनल पे अपलोड करा हुआ है।
तो ये था हमारा आज का टॉप टॉपिक BCom 2024 और 2025 का फर्स्ट ईयर का Syllabus, 2nd ईयर का Syllabus एंड 3rd ईयर का Syllabus, तीनों का कॉम्बिनेशन। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें and thanks for watching this video.